मैं हूँ आयुश्मा और आप देख रहे हैं फिल्मी बीट कपिल शर्मा अपनी लव लाइफ को लेकर आजकल काफी चर्चा में बने हुए हैं कपिल ने जब ट्विटर पर गिन्नी की फोटो शेयर करते हुए लिखा था कि मैं उन्हें अपनी बेटर हाफ कहने की बजाए ये लिखुँगा कि वो मुझे पूरा करती हैं तो सब को लगा था कि गिन्नी कपिल की गर्लफ्रेंड है और जल्द ही दोनों शादी करने वाले हैं पर सच ये है कि गिन्नी और कपिल की शादी पहले ही हो चुकी है और वो कपिल की गर्लफ्रेंड नहीं बलकि उनकी पत्नी है। कपिल ने ट्विटर के साथ ही फेस्बुक पर भी गिन्नी की फोटो शेयर की थी। ट्विटर पर जहां उनकी बात थोड़ी कंफ्यूजिंग सी थी तो वहीं फेस्बुक पर उन्होंने साफ लिखा था कि गिन्नी उनकी पत्नी है। लेकिन जाधातर लोगों का ध्यान कपिल के फेस्बुक पोस्ट पर नहीं गया। कपिल ने लिखा मेरी पत्नी से मिलिये, मैं दिपका पादकोन से ज्यादा प्यार उनसे करता हूँ। पिछले दिनों करन जोहर के चार्ट शो कॉफी विद करन में कपिल शर्मा ने कहा था कि दिपका पादकोन उनकी क्रश है। शो में उन्होंने अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में बात करने से इनकार कर दिया था। कपिल ने कहा था कि उनकी मा जल्द से जल्द उनकी शादी कराना चाहती है। इतना ही नहीं कपिल ने आगे कहा कि उन्हें कोई ऐसी लड़की मिल नहीं रही जिससे वो शादी कर सके कपिल शर्मा इन दिनों अपने शो दे कपिल शर्मा शो के साथ साथ फिरंगी की शूटिंग में व्यस्त है राजीव धिंग्रा के निर्देशन में बन रही इस फिल्म में मुख्य बूमिका निभाने के साथ साथ कपिल शर्मा इससे प्रोड्यूस भी कर रहे हैं फिलाल इस वीडियो में इतना ही टेलिविजन और बॉलिवुड की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं फिल्मी बीट